हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताऊंगा कि 2 x 2 order matrix का हम inverse कैसे निकालते हैं with a trick इसकी एक trick है जिसे आप जल्दी से जल्दी इसको find कर सकते हैं जैसे अगर matrix आता आपको a11 a12 a21 a22 अगर हमें इसका inverse अगर find करना है तो पहले determinant निकालेंगे उसके बाद इसका determinant निकाल लेंगे शुड़ नॉट भी equal to 0 then we have to find the adjoint adjoint of a हमारा adjoint of a निकालेगा कैसे निकालेगा इन दोनों को interchange यह एक trick है जो मैं आपको बता रहा हूँ और इन दोनों के sign change जैसे यह हमारा हो जाएगा अब interchange करेंगे तो a22 यहां पर a11 यहां पर जोगा minus a12 minus a21 तो यह होगा हमारा adjoint तो a inverse हमारा निकल जाएगा 1 by determinant of a इंटु में adjoint हमारा हो गया अब मैं आपको एक example के साथ बताता हूँ इस question को जैसे question आया हमारे पास two one seven nine तो हम इसका पहले determinant निकालेंगे determinant निकलता हमारा two और इस row को छोड़ देंगे इस column को बच्चा नाइन से इंटु कर देंगे माइनस वन हम एक ही जगा से करेंगे हम करने expanding along r1 अब इस row को छोड़ देंगे इस column को अब बचा हमारा पास seven तो one into seven यह हमारा nine तो होगा हमारा 18-7 is equal to 11 तो यह हमारा zero के equal नहीं है इसलिए हम लिख देंगे therefore a is invertible now अब हमें adjoint of a निकालने तो अब हमें ट्रिक बताई थी इन दोनों को interchange करेंगे 9 और 2 और इन दोनों के sign change यह plus seven था तो minus seven यह plus one था तो minus one यह adjoint आ गया तो हमारा a inverse बन गया हमारा inverse क्या होता है a determinant into my adjoint of a तो हमारा determinant था 11 और और adjoint था हमारा nine minus seven minus one और two तो हमारा बन गया a inverse यह बहुत कोशन में help करता है यह है छोटा सा लेकिन 12 में बहुत काम आता है अभी मैं जैसे कोशन बताता हूं उसमें बहुत काम आई हो यह जो मैंने इसमें ट्रिक बताई है इसमें कोफेक्टर्स निकालने कोई जड़त नहीं है इसमें सिरफ interchange करना और sign change करना आपको उससे अपने भी adjoint of a आ जाएगा और हम उसके द्वारा a inverse अराम से निकाल सकती है यहां पर हम एक और एक्जामपल लेते हैं इस कोशन का जैसे हमारे पार matrix रहती है 122-1 तो अब हमें पहले क्या करना होता है determinant of a कैसे निकालेंगे पहले हम expanding along r1 तो इस r1 से हम निकालेंगे determinant पहले 1 into इस रोगों छोड़ेंगे इस column को minus 1 बचा इससे into कर देंगे फिर minus का sign बीच में फिर 2 आएगा फिर इस रोगों छोड़ेंगे इस column को छोड़ेंगे तो 2 बचा तो यह होगा हमारा minus 1 minus 4 तो minus 5 आगे therefore a is invertible क्योंकि यह 0 के equal नहीं है इसलिए invertible है अब हम क्या निकालेंगे अब हमें इसमें co factors निकालेंगे बिल्कुल भी जड़त नहीं है इसमें हम direct adjoint of a निकालेंगे जय थे कि मैंने आपको trick बताई थी इन दोनों को inter chain और इनके sign chain plus 2 था तो minus 2 हो जाएगा और plus 2 था minus 2 तो हमारा adjoint निकाल तो a inverse का formula होता हमारा 1 by determinant of a into adjoint of a तो हमारा determinant आय था minus 5 और adjoint है हमारा minus 1, minus 2, minus 2 और 1 तो हमारा आगा a inverse तो हमारा आगा a inverse thank you for listening and watching this video if you like please comment in the comment box and like and subscribe and share it thank you you